Hey everybody, welcome back to GA Crypto channel. नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे about a new hyped project के बारे में, जिसकी काफ़ी ज़्यादा हाइप है, कंफर्म्ड एयर ड्रॉप है। थोड़ा समझदारी का हम लोग काम दिखाएंगे तो हम लोग दो से लेकर तीन डिजिट का प्रॉफिट वहाँ से अर्न कर सकते हैं आने वाले कुछ मंथ्स के अंदर। और दोस्तों, अगर आप एयर ड्रॉप ज्वाइन नहीं भी करते हो तो भी आप यहाँ से प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। वो कैसे, उसके लिए पूरी वीडियो को आप लोग ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, यहाँ पर आप लोग चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर प्रेस करना दोस्तों, बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। एंड आपके जो भी थॉट्स हैं या ओपिनियन है उनको आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। So guys, first of all, अगर आपने हमें ट्विटर पे फॉलो नहीं किया है so make sure to follow us on Twitter. यहाँ पर बहुत सारी अपडेट है, इन्फॉर्मेशन है, अपडेट है। ट्विटर पर, टेलीग्राम पर हम रेगुलर पोस्ट करते रहते हैं। जो अच्छे, जेन्युइन और अर्ली प्रोजेक्ट्स वाले कॉन्सेप्ट होते हैं या प्रोजेक्ट्स होते हैं, एयर ड्रॉप होते हैं, उनके बारे में यहाँ पर शेयर करते हैं। अभी दोस्तों, जब से हमारा चैनल का नाम GA Crypto हुआ है तो यहाँ पर मैं आपके साथ थोड़ा ऐसे अर्ली अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में ही बताना चालू कर दिया है, जिसमें कि आप यहाँ पर थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करके भी प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं क्रिप्टो के अंदर। So basically guys, this is not an investment advice, लेकिन जो यहाँ पर हम पर्सनली अपने लिए फॉलो करते हैं वही चीज़ आपके साथ शेयर करते हैं। सो, यहाँ पर जी स्विफ्ट के बारे में आपके साथ एक एनालिसिस शेयर किया था, एक इन्फॉर्मेशन शेयर करी थी टेलीग्राम पर, हमारे बिट इंडिया चैनल पर, जेन्युइन एयरड्रॉप चैनल पर, सब जगह शेयर करी थी। हालांकि बिट इंडिया चैनल पर हम स्पेसिफिकली एनालिसिस के बारे में ही शेयर करते हैं, ऑल ऑल मतलब ओनली एनालिसिस, ट्रेडिंग से रिलेटेड एंड एनालिसिस से रिलेटेड, वो सब चीज़ें यहाँ पर हम शेयर करते हैं। तो अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लेना। यहाँ पर बहुत सी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, कॉल्स या फिर आपको ऑन चेन एनालिटिक्स मिल जाएगा, जिसकी मदद से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सा कॉइन यहाँ पर अब जाने वाला है, मार्केट में क्या चल रहा है और क्या उसके अंदर पोटेंशियल है। जी स्विफ्ट के बारे में दोस्तों हमने शेयर किया था, जो कि दोस्तों गेमिफिकेशन वाला प्रोजेक्ट है। और जैसे ही हमने उसके कॉल शेयर किया, उम्मीद नहीं थी इतनी जल्दी पंप होगा, लेकिन काफ़ी जल्दी इसके अंदर अराउंड सेवेंटी से एट्टी परसेंट का पंप आया जस्ट चौबीस घंटे के अंदर। ऑल्दो ये टोकन हम लोगों ने एयर ड्रॉप में भी अर्न किए थे, तो आप सभी के पास भी ये टोकन होंगे। आप लोग अपने वॉलेट को या अपने एयर ड्रॉप को ज़रूर चेक करना, मैंने चैनल पर अपडेट आपके साथ शेयर की हुई है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जी स्विफ्ट टोकन हम लोगों को मिले थे सभी लोगों को, जिन लोगों ने जी स्विफ्ट का यहाँ पर इनके गैलेक्स के टास्क और बहुत सारे टास्क आए थे, वो हमने कंप्लीट करके टोकन अर्न करे थे। टोकन जो कि एयर ड्रॉप के वेस्टिंग पे थे, एवरी मंथ कुछ ना कुछ टोकन अनलॉक हो रहे हैं। आप लोग जाके चेक करना, मैंने यहाँ पर पोस्ट का लिंक शेयर किया हुआ है। और जो टोकन यहाँ पर एवरेज यूज़र को मिले थे वो सत्रह सौ टोकन के आसपास मिले थे, जो कि वर्थ करते हैं दोस्तों फोर हंड्रेड डॉलर के करंट प्राइस के हिसाब से, और उससे ज़्यादा थोड़ा ये वर्थ करता है। फ्यूचर में हम लोग जी स्विफ्ट के अंदर और भी ज़्यादा एक्सपोनेंशियल ग्रोथ देख सकते हैं। इसी के साथ ही दोस्तों लास्ट वीडियो में आपके साथ पाइथ के बारे में शेयर किया था, होल्ड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो जो मैंने आपको वीडियो में बताया तो दोस्तों अकॉर्डिंग टू that price तब वहाँ पर थी अराउंड थर्टी सिक्स सेंट्स के आसपास, और अभी यहाँ पर ये चल रहा है फिफ्टी सेंट के आसपास, तो ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट अप है। और अगर आपने थोड़ा बहुत होल्ड भी किया होगा तो आप यह फोर्टी परसेंट प्रॉफिट में हो।
और एयर ड्रॉप का अमाउंट भी अगर आपने होल्ड किया होगा, फिफ्टी परसेंट सेल भी किया होगा, फिफ्टी परसेंट होल्ड भी किया है, तो भी आप यहाँ पर अच्छे प्रॉफिट में हो। सो दोस्तों, किसी भी प्रोजेक्ट में सेल करने से पहले अगर वो एयर ड्रॉप का होता है या किसी भी चीज़ का होता है तो थोड़ा सा एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी होता है। उससे हमारा ये है कि थोड़ा बहुत प्रॉफिट बच जाता है या फिर हम थोड़ा बहुत प्रॉफिट और ज़्यादा बना पाते हैं। सो गाइस, अभी हम लोग जिस प्रोजेक्ट के बारे में बात करने वाले हैं वो है ब्लास्ट। ब्लास्ट के बारे में आपके साथ ट्विटर पर कल मैंने पोस्ट शेयर करी थी, टू पोस्ट शेयर करी थी। ब्लास्ट का दोस्तों एयर ड्रॉप चल रहा है। ब्लास्ट एक लेयर टू प्रोजेक्ट है, जैसे कि ऑप्टिमिज्म है, आर्बिट्रम है, उसी तरीके से ये लेयर टू प्रोजेक्ट है। कंपटीशन करने के लिए आया है मार्केट के अंदर आर्बिट्रम एंड ऑप्टिमिज्म के साथ। एंड इसके जो ओनर हैं वो है दोस्तों ब्लर। ब्लर के फाउंडर ने ब्लास्ट प्रोजेक्ट को, लेयर टू प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है। अगर आप दोस्तों हमारी ये वाली पोस्ट रीड करेंगे तो यहाँ पर आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर मैंने आपको थोड़ा सा एक इसका इंट्रोडक्शन दिया था ब्लास्ट प्रोजेक्ट के बारे में। तो उनका एयर ड्रॉप एक्टिव है और इनके एयर ड्रॉप के दोस्तों दो तरीके हैं एयर ड्रॉप को ज्वाइन करने के लिए। आ, वो क्या क्या तरीके हैं, जब आप ये वाली पोस्ट को रीड करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। There are two ways to participate for airdrop, जिसमें दोस्तों फर्स्ट वे है यहाँ पर डायरेक्टली ब्लास्ट की वेबसाइट पर जाकर हम लोग ब्लास्ट के अंदर इथेरियम को, इथेरियम मेन नेट से ब्लास्ट चेन के ऊपर इथेरियम को ब्रिज करके वहाँ पर होल्ड रख सकते हैं। इथेरियम को होल्ड रख, रख सकते हैं। यहाँ पर जो भी ये कॉइन सपोर्ट कर रहे हैं उनको उसको होल्ड रख सकते हैं। मैं सजेस्ट करूँगा यहाँ पर इथेरियम को। और यहाँ पर साथ ही साथ में होल्ड करने के साथ साथ हमारे इथेरियम की वैल्यू भी टाइम के साथ साथ इंक्रीज होगी, क्योंकि यहाँ पर ये नेटिव यील्ड प्रोवाइड करते हैं। तो यानी कि जस्ट आप इनकी चेन के ऊपर, इनके प्रोजेक्ट के ऊपर, इनके डैप के ऊपर हम इथेरियम को होल्ड रखेंगे, ब्रिज करके होल्ड रखेंगे, तो हमारे इथेरियम की वैल्यू टाइम के साथ साथ बढ़ेगी और साथ ही साथ में हमें एयर ड्रॉप के लिए पॉइंट्स भी मिलेंगे। तो यहाँ पर पॉइंट्स भी हम लोग अर्न कर पाएंगे। तो जब आप इनकी वेबसाइट पर आएंगे, अर्ली एक्सेस का यहाँ पर ऑप्शन आपको मिल जाएगा। इनका मेन नेट अभी लॉन्च नहीं हुआ है दोस्तों, मेन नेट इनका फेब्रवरी में लॉन्च होगा और जो इथेरियम हम लोग स्टेक करेंगे वो तभी हम लोग अनलॉक कर पाएंगे। सो यहाँ पर आपको इनविटेशन कोड के लिए पूछा जाएगा, जो कि आपको यहाँ पर कमेंट बॉक्स में जाकर चेक कर लेना। बहुत सारे लोगों ने अपने इनविटेशन कोड शेयर करे हैं, किसी का भी आप यूज़ कर सकते हैं। और ध्यान रखिए, जिसका भी आप इनविटेशन कोड शेयर मतलब यूज़ करोगे, तो अगर आप इसमें ज्वाइन करते हो एयर ड्रॉप तो उनको भी इसका रेफरल बोनस मिलेगा। लेकिन इसके अंदर दोस्तों एक ही प्रॉब्लम ये है कि इसमें आप दस बारह लोगों से ज़्यादा किसी को इन्वाइट नहीं कर सकते हो। तो लिमिटेड इनविटेशन वाला ये प्रोग्राम है और अगर आप उन्हीं लोगों को इनवाइट करें जो आपके ज्वाइन करने के बाद इसको ज्वाइन करें, मतलब इसके अंदर इथेरियम को होल्ड रखें, तो भी आपको फ़ायदा मिलेगा, नहीं तो फ़ायदा नहीं मिलेगा। और वैसे भी अगर आपको उसको ज्वाइन करना है तो इन्विटेशन कोड की नीड तो आपको पड़ेगी ही। सो गाइस, जब आप एक बार इसको ज्वाइन कर लेते हैं, ज्वाइन करने के बाद आपको इथेरियम डिपॉजिट करने के लिए बोलता है। जब आप इनिशियली कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ इथेरियम डिपॉजिट कर लेते हैं तो आपको कुछ ना कुछ पॉइंट्स यहाँ पर मिलते हैं। जैसे कि मुझे यहाँ पर मिले थे अबाउट वन वन थ्री पॉइंट्स, ठीक है। ये पॉइंट्स हमें यहाँ पर मिलते हैं तो बोनस, इनको हम सिक्योर कर सकते हैं। इसके लिए हमें ब्रिज करना ज़रूरी है। यहाँ पर अगर हम सात दिन के अंदर कोई भी अमाउंट ब्रिज नहीं करेंगे तो ये पॉइंट सिक्योर नहीं होंगे, पॉइंट ये ऑटोमेटिकली रीसेट हो जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा अमाउंट इथेरियम का ब्रिज किया ब्लास्ट के अंदर और यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन इथेरियम यहाँ पर डिपॉजिट किए हुए हैं। और इसके अंदर दोस्तों हम जितने ज़्यादा इथेरियम यहाँ पर होल्ड करेंगे उतना ज़्यादा हमारे को पॉइंट्स मिलेंगे। अब यहाँ पर बहुत से दोस्तों के कमेंट आए हैं कि कितने इथेरियम हम लोगों को होल्ड करने चाहिए। तो यहाँ पर किसी यूज़र ने कमेंट किया है हमारे, You need at least one Ethereum otherwise no benefit. तो उनका कहने का मतलब यह है कि अगर आप एक इथेरियम या उससे एक इथेरियम से कम अमाउंट डिपॉजिट करते हो और सोचते हो कि ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट्स हम अर्न कर लेंगे, तो उसमें पॉइंट्स काफ़ी लिमिटेड मिलते हैं, ऐसा इनका कहना है। I added zero point zero five Ethereum but zero points and zero spins. तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, पॉइंट्स एंड स्पिन ऐसे नहीं मिलेंगे इसके अंदर। इसमें जो इथेरियम जब आप होल्ड करते हो, इथेरियम जब आप यहाँ पर इस तरीके से आपके पास अमाउंट आ जाता है, तो ये वीकली बेसिस पर आपको यहाँ पर पॉइंट्स मिलते हैं, डेली बेसिस पर या हावरली बेसिस पर नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसके नीचे हमारे एक और यूज़र ने कमेंट किया है, you will get one point per week per Ethereum deposit. तो यहाँ पर इनका कहना है कि अगर आप एक इथेरियम डिपॉजिट करते हो तो आपको एक पॉइंट मिलेगा पर वीक। एंड यही क्वेश्चन जब इनके एडमिन से पूछा जाता है तो एडमिन यहाँ पर पॉइंट्स के बारे में ये बोलते हैं कि अभी हमारे पास इसके रिगार्डिंग कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि अगर हम कितने इथेरियम होल्ड करेंगे तो कितने पॉइंट्स यहाँ पर मिलेंगे। तो ऑफिशियली इसके बारे में अभी कोई इन्फॉर्मेशन उन्होंने रिवील नहीं करी है, लेकिन ये वीक आने पर हमें पता चल जाएगा। और ये इन्फॉर्मेशन इनको कहाँ से मिली है, तो इन्होंने भी डिस्कॉर्ड के थ्रू कहीं ना कहीं से पता करा है, किसी के थ्रू, एडमिन के थ्रू यहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन पता चली है। वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करने पर पता चल गया होगा। तो ये कितना रियल है कितना नहीं है वो दोस्तों टाइम आने पता चल जाएगा। बाकी यहाँ पर जो दूसरा तरीका है एयरड्रॉप अर्न करने का, वो मुझे सबसे ज़्यादा यहाँ पर पसंद आया। वो तरीका यहाँ पर दोस्तों है BLUR टोकन का। यानी कि अगर आप BLUR टोकन होल्ड करते हो और उनको डिपॉजिट कर देते हो तो दोस्तों यहाँ पर उसके बदले में आपको पॉइंट्स मिलेंगे। पर BLUR टोकन का आपको थ्री से लेकर के वन पॉइंट मिलेगा और ये अमाउंट एवरी डे रिड्यूस हो जाएगा और रिड्यूस होगा मैक्सिमम वन पॉइंट्स तक, ठीक है। तो वो क्या चार्ट है मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर इस इमेज को ओपन करेंगे तो यहाँ पर जब हम BLUR की वेबसाइट पर जाते हैं तो BLUR का सीजन थ्री एयरड्रॉप स्टार्ट हुआ है, जिसमें अगर हम BLUR टोकन को स्टेक करते हैं, यहाँ पर डिपॉजिट करते हैं, जस्ट स्टेकिंग नहीं बोलेंगे, डिपॉजिट करते हैं, तो हमें ब्लास्ट के पॉइंट्स मिलेंगे। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे ब्लास्ट में जो हमें पॉइंट्स मिल रहे हैं और जो सॉरी BLUR में हमें जो पॉइंट्स मिल रहे हैं एंड जो ब्लास्ट की वेबसाइट पर पॉइंट्स मिल रहे हैं, क्या ये सेम है? यही क्वेश्चन मैंने दोस्तों एडमिन से भी पूछा है कि ये क्या ये पॉइंट सेम है। जैसे कि आप यहाँ पर क्वेश्चन को रीड करेंगे, Blur staking points on Blur website and Ethereum staking points on Blast website are same और नॉट. तो यहाँ पर एडमिन बोल रहे हैं not the same, यानी कि दोनों का रेशियो अलग अलग रहेगा। ब्लास्ट की वेबसाइट पर जो पॉइंट्स हम अर्न करेंगे इनका रेशियो अलग होगा एंड यहाँ पर BLUR की वेबसाइट पर जो हम यहाँ पर BLUR टोकन को डिपॉजिट करके जो पॉइंट्स अर्न करेंगे उनका एयरड्रॉप रेशियो अलग रहेगा। इस बात की दोस्तों हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं है, लेकिन जो एडमिन बता रहा है उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। सो पर्सनली मैं भी ये वाला एयरड्रॉप ज्वाइन कर रहा हूँ, BLUR वाला, जिसके अंदर BLUR टोकन को होल्ड रखना है, डिपॉजिट करना है। लेकिन ये जो सारे काम होंगे दोस्तों ये इथेरियम मेन नेट पर होंगे। तो जब मैं इनकी वेबसाइट पर आता हूँ, ये वाली वेबसाइट पर जो आपको ट्विटर की पोस्ट में भी मिल जाएगी, तो यहाँ पर आने के बाद आपको BLUR डिपॉजिट करने हैं। उसके लिए दोस्तों आपको BLUR टोकन को पहले बाय करना पड़ेगा। आप किसी भी एक्सचेंज से बाय कर सकते हैं, कुकॉइन से, एम ई एक्स सी से, किसी भी एक्सचेंज से, और इथेरियम के वॉलेट के अंदर आपको लेना पड़ेगा। आप मेटामास्क में ले सकते हैं अपने इथेरियम नेटवर्क वाले वॉलेट के अंदर। एंड सिंपली इस वेबसाइट पर जब आप आएंगे तो वॉलेट कनेक्ट करने के लिए बोलेगा, वॉलेट को कनेक्ट करना, डिपॉजिट पर क्लिक करना, आपके वॉलेट के अंदर कितने हैं वो आपको यहाँ पर दिखा देगा। अभी मैं ऑलरेडी यहाँ पर डिपॉजिट कर चुका हूँ, करीब 2000 के आसपास यहाँ पर BLUR मैंने डिपॉजिट करके स्टेक करें यहाँ पर, मतलब होल्ड किए हैं, और इनको आप कभी भी विड्रॉ कर सकते हो। ठीक है, आपको अगर विड्रॉ करने का मन है तो आप डिपॉजिट अमाउंट को विड्रॉ भी कर सकते हो, लेकिन जो भी काम यहाँ पर होंगे दोस्तों ये इथेरियम नेटवर्क पर होंगे तो फीस यहाँ पर ज़्यादा लगेगी। ठीक है, करीब 10 से 15 डॉलर के आसपास यहाँ पर मुझे डिपॉजिट करने में फ़ीस लगी थी एंड विड्रॉ करने में भी ऑलमोस्ट इतनी ही लग जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि BLUR टोकन अगर आप विड्रॉ करते हो तो क्या विड्रॉ करने से हमें कोई नुकसान है? तो दोस्तों यस, नुकसान है। हम जैसे कि यहाँ पे बताया हुआ है कि यहाँ पर हमें वन एक्स मल्टीप्लायर का लॉस हो जाएगा अगर हम मैं BLUR टोकन यहाँ से विड्रॉ करता हूँ, यानी कि जितना भी मैंने अर्न किया होगा पॉइंट वो यहाँ पर सब जीरो हो जाएगा। अभी हमारे पास क्या है, अभी हमारे पास करंटली वन एक्स मल्टीप्लायर है, यानी कि अगर मान लीजिए मैंने ये फाइव थाउजेंड पॉइंट्स अर्न करे हैं, ये वन एक्स मल्टीप्लायर की मदद से अर्न हो रहे हैं। ठीक है, अगर मैं लॉस, अगर मैं विड्रॉ कर लूँगा तो मैंने जितना भी कमाया हुआ है वो सारा की सारा लूज़ हो जाएगा, सब वापस चला जाएगा। लेकिन ये वन, ये मल्टीप्लायर जो दोस्तों होता है ये एवरी मंथ इंक्रीज होता है, क्योंकि ये स्टेकिंग दोस्तों मई 2024 तक चलनी है, तो मई 2024 तक, तो मई तक दोस्तों ये थ्री एक्स मल्टीप्लायर के आसपास पहुंच जाएगा। एवरी मंथ पॉइंट फाइव के हिसाब से थ्री से लेकर थ्री पॉइंट फाइव के बीच में पहुंच जाएगा। तो सपोज़ कि मैं इसको विड्रॉ करता हूँ अप्रैल के मंथ के अंदर, मुझे लगता है कि अप्रैल के मंथ के अंदर BLUR टोकन की प्राइस काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, बहुत हद से ज़्यादा बढ़ चुकी है और मुझे प्रॉफिट निकालना है तो मैं निकाल सकता हूँ, विड्रॉ कर सकता हूँ। ठीक है, एंड विड्रॉ करते वक्त मुझे वन एक्स मल्टीप्लायर का लॉस होगा और जितने भी पॉइंट्स मैंने अर्न करे होंगे उसमें से वन एक्स मल्टीप्लायर यहाँ पर कम हो जाएगा। तो ये कुछ इस तरीके से काम करेगा। अब दोस्तों आ जाते हैं BLUR टोकन के एनालिसिस के ऊपर। Because of दोस्तों यहाँ पर ब्लास्ट टोकन का TVL day by day increase हो, अगर आप दोस्तों डीफाई लामा के ऊपर आके देखेंगे तो 307 मिलियन डॉलर का टीवीएल टोटल वैल्यू यहाँ पर लॉक्ड हो चुका है जस्ट 2 से 3 दिन के अंदर, 4 दिन के अंदर मैक्सिमम। तो बहुत तगड़ी स्पीड से यहाँ पर इसको सपोर्ट मिल रहा है, बहुत तगड़ी स्पीड से हाइप मिल रही है। और because of ये BLUR का प्रोजेक्ट है, BLUR के फाउंडर ने यहाँ पर इसको इंट्रोड्यूस किया है, BLUR टोकन को यहाँ पर हमें लॉक करना रहेगा या होल्ड करना रहेगा, कुछ भी आप समझ लो। आम, तो ये उसी वजह से BLUR के अंदर हम लोगों को स्पाइक देखने को मिल रहा है। और चार्ट भी देखा जाए फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग होने के साथ साथ टेक्निकल भी यहाँ पर स्ट्रॉन्ग है। अगर हम BLUR को थोड़े टाइम के लिए होल्ड भी करते हैं तो हमें इसके अंदर लॉस की चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम हैं। और दोस्तों अगर आप हमारे बिट इंडिया चैनल के अंदर हैं तो यहाँ पर मैंने आपके साथ BLUR के बारे में शेयर किया था।
कि BLUR को आप लोग स्पॉट में थोड़ा बहुत बाय ज़रूर कर लें, क्योंकि ये हमें प्रॉफिट ज़रूर देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं पॉइंट फोर डॉलर पर मैंने आपको उसके साथ शेयर किया था, क्योंकि यहाँ से काफ़ी ज़्यादा अच्छा बाउंस हमें देखने को मिल रहा है और अच्छी मतलब अच्छा पुल बैक यहाँ पर हमें देखने को मिला सपोर्ट के ऊपर से, जो कि एक पॉजिटिव साइन था। और उम्मीद यही है कि फंडामेंटल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो ऑफकोर्स प्राइस ऊपर जाना ही है। तो अभी तक करीब ये थर्टी परसेंट ऊपर आ चुका है, फिफ्टी थ्री सेंट्स पर अगर हम देखें फोर्टी सेंट्स है, तो थर्टी परसेंट हम लोग इस समय प्रॉफिट में। अगर आपने बाय किया होगा, मैंने पोस्ट के अंदर कहा था कि थोड़ा बहुत आप लोग इसको लोड ज़रूर कर लेना अपने पोर्टफोलियो के अंदर। You can load some amount of Blur token. तो अगर आप इसको इन्वेस्टमेंट प्रोस्पेक्टिव से भी देखते हैं, जब कभी भी ऐसी न्यूज़ आती है मार्केट के अंदर तो ऐसे आप प्रॉफिट अपने निकाल सकते हैं मार्केट के अंदर। जो मौके की न्यूज़ होती है, छोटी-छोटी मौके की न्यूज़ होती हैं, जहाँ से प्रॉफिट निकाला जा सकता है, क्विक प्रॉफिट या फिर थोड़ा शॉर्ट टर्म होल्ड करके भी आप यहाँ पर प्रॉफिट को अर्न कर सकते हो। तो अभी भी देखा जाए दोस्तों तो BLUR जो है वो होल्डिंग रेंज के अंदर है, बाइंग रेंज के अंदर है। फिफ्टी डॉलर के आ, फिफ्टी सेंट्स के आसपास दोस्तों अगर आपको मिलता है तो स्टिल मुझे लगता है आने वाले एक मंथ के अंदर अगर मार्केट थोड़ा बहुत सही रहता है, बिटकॉइन डंप नहीं होता है, तो काफ़ी अच्छा ये प्रॉफिट देगा और काफ़ी अच्छा ये ऊपर जाएगा। ये करीब मैं समझता हूँ यहाँ पर ये अपना ये जो चैनल रेंज है इसकी एट्टी सेंट्स तक हम लोग इसको एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बीच बीच में थोड़े थोड़े बैरियर हैं रेजिस्टेंस के, वो लेकिन पार हो जाएंगे अगर मार्केट सही रहा ईजी तरीके से। और अस्सी सेंट से लेकर के वन डॉलर तक हम लोग BLUR को देख सकते हैं due to the airdrop news. Airdrop की न्यूज़ पॉजिटिव है, टीवीएल स्पीड से इंक्रीज हो रहा है, दैट्स वाई. बाकी दोस्तों ये बियर मार्केट के अंदर आया है BLUR टोकन 2024 2025 के अंदर बुल रन है, तो हम लोग अच्छा एक्सपेक्ट कर सकते हैं BLUR टोकन के अंदर। अगर ब्लास्ट के साथ कुछ ना कुछ कोरिलेशन इसका फाउंडर निकाल लेता है फ्यूचर में जाके, तो BLUR टोकन काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकता है फ्यूचर में। हालांकि एक एनएफटी मार्केट प्लेस प्रोजेक्ट है, तो कभी ना कभी ये भी पंप होगा जब इसका ट्रेंड आएगा। शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेंड आएगा, लेकिन जब भी ट्रेंड आएगा तो ये अच्छा खासा पंप मार जाएगा। और अगर दोस्तों आप इसको सोच रहे हैं कि मुझे डिप में बाय करना है, तो दोस्तों DC is the best strategy. आप लोग डीसी करें, कुछ अभी प्राइस पर बाय कर सकते हैं, कुछ आप लोग बाय कर सकते हैं फिफ्टी सेंट्स के बिलो अगर आपको देखने को मिलता है, लाइक फोर थर्टी एट सेंट्स के, फोर्टी सेंट्स के आसपास, तब आप बाय कर सकते हैं। कुछ आप बाय कर सकते हैं थर्टी सेंट्स के आसपास। तो थर्टी सेंट मेरे हिसाब से दोस्तों एक परफेक्ट एरिया है इसको बाय करने का, काफ़ी अच्छा यहाँ पर सपोर्ट भी है, तो ये एक परफेक्ट प्लेस है, ठीक है। तो तीन चार पार्ट्स के अंदर आप अपनी एंट्री यहाँ पर बनाइए जिससे आपको रिग्रेट भी नहीं हो, और जब भी इसके अंदर अगर डिप आता है तो अच्छा यहाँ पर आप लोग बाय अपॉर्चुनिटी आपको मिले। सो होपफुली गाइस आपको ये वीडियो समझ में आ चुका है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है, जल्दी ही मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट प्रोजेक्ट के साथ, नए वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ, नए एयर ड्रॉप्स के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and see you soon.